हेलो लर्नर्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत।
आज के सेशन में पूरा समय मुझे आपका पूर्ण ध्यान चाहिए। तो शुरुआत करते हैं आज के इस नए सेशन से, जिसका नाम है which of the below sentences are correct. प्रत्येक वाक्य कंटिन्यूअस टेंस में होना चाहिए, लेकिन वो है या नहीं ये आपको वाक्य देख के पहचानना है। तो आपको स्क्रीन पर एक वाक्य दिखेगा, वो वाक्य देख के आपको ये डिसाइड करना है कि वो वाक्य सही है या गलत। ध्यान इस चीज़ पे देना है कि वाक्य कंटिन्यूअस टेंस में होना चाहिए। तो शुरुआत करते हैं। पहला वाक्य है, even during the lockdown the old man was opening the shop every day to help the people in his village. सबसे पहले अगर कंटिन्यूअस टेंस में वाक्य है, जो कि मैंने आपको बताया है, तो इसमें आईएनजी से समाप्त होने वाला एक्शन वर्ड होना चाहिए। क्या इसमें है? जी हाँ है, ओपनिंग। दूसरा, इस आईएनजी से समाप्त होने वाले एक्शन वर्ड के तुरंत पहले पावर वर्ड वन होना चाहिए। क्या है? जी हाँ है, वॉज, ये पावर वर्ड वन। क्योंकि इस वाक्य में power word one plus action word ING दोनों सही तरीके से आए हैं, इसलिए वाक्य कंटिन्यूअस टेंस रूप में है और ये करेक्ट वाक्य है। Next sentence, his father blessing all my friends. क्या ये वाक्य सही है? इस वाक्य में आईएनजी से समाप्त होने वाला एक्शन वर्ड तो जरूर है, लेकिन इस शब्द के पहले पावर वर्ड वन का तो ठिकाना ही नहीं। पावर वर्ड वन के बगैर अगर आईएनजी के रूप में एक्शन वर्ड आया तो वो गलत है, इसलिए ये वाक्य गलत है। इस वाक्य को सही करने के लिए हमें आईएनजी से समाप्त होने वाले एक्शन वर्ड के पहले पावर वर्ड वन लगाना होगा, फिर वो प्रेजेंट टेंस वाला पावर वर्ड वन हो, पास्ट का हो या फ्यूचर का। तो दिया हुआ वाक्य गलत है। अगला वाक्य, I kicking the ball high in the air. ध्यानपूर्वक देखिए, इस वाक्य में आईएनजी से समाप्त होने वाला एक्शन वर्ड तो है, लेकिन इस शब्द के पहले पावर वर्ड वन नहीं है। अगर एक्शन वर्ड आईएनजी ये पावर वर्ड वन के बगैर आया है तो वो वाक्य सही नहीं है। सिर्फ एक्शन वर्ड आईएनजी के कारण वाक्य कंटिन्यूअस नहीं बनता। वाक्य कंटिन्यूअस टेंस में होने के लिए power word one plus action word ING होना चाहिए। तो ये वाक्य गलत है।
व्याकरणानुसार ये वाक्य बिल्कुल गलत है। अगर इस वाक्य को हमें सही करना है तो हम किकिंग इस शब्द के पहले पावर वर्ड वन जोड़ेंगे। फिर वो प्रेजेंट टेंस का हो तो वाक्य प्रेजेंट कंटिन्यूस बन जाएगा, अगर वो पास्ट टेंस का हो तो वाक्य पास्ट कंटिन्यूस बन जाएगा, और अगर वो फ्यूचर हो यानी विल बी तो ये वाक्य बन जाएगा फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस। अगले वाक्य की ओर बढ़ते हैं। Many flowers falling from this tree at least two times in a week. इस वाक्य में आईएनजी से समाप्त होने वाला तो एक्शन वर्ड है फॉलिंग, फॉल यानी कि गिरना, लेकिन इस शब्द के पहले पावर वर्ड वन लेकिन नहीं है, इसका मतलब ये वाक्य गलत है। इस वाक्य को कंटिन्यूअस टेंस का जायज़ वाक्य बनाने के लिए हमें पावर वर्ड वन लगाना होगा। फिर अगर मेरा पावर वर्ड वन प्रेजेंट का रहा तो ये वाक्य प्रेजेंट कंटिन्यूअस बन जाएगा, पास्ट का रहा तो पास्ट कंटिन्यूअस बन जाएगा, और फ्यूचर का रहा तो फ्यूचर कंटिन्यूअस बन जाएगा। अगला वाक्य, my parents and grandparents praying in the temple. My parents and grandparents praying in the temple. इस वाक्य में आईएनजी से समाप्त होने वाला एक्शन वर्ड तो ज़रूर है, लेकिन उसके पहले पावर वर्ड वन का कोई ठिकाना नहीं, इसलिए ये वाक्य गलत वाक्य है, सही वाक्य नहीं है। इस वाक्य को कंटिन्यूअस टेंस में सही बनाने के लिए हमें पावर वर्ड वन जोड़ना पड़ेगा। अगर power word one present tense का है तो वाक्य प्रेजेंट कंटिन्यूअस, अगर power word one past tense का है तो पास्ट कंटिन्यूअस, और अगर power word one future tense का है तो फ्यूचर कंटिन्यूअस। अगला वाक्य, my sister's six month old child crying every night. देखने के लिए ये वाक्य तो सही लग रहा है, लेकिन ध्यान दीजिए आईएनजी से समाप्त होने वाला एक्शन वर्ड तो ज़रूर है, लेकिन उसके पहले पावर वर्ड वन नहीं है, इसलिए ये वाक्य कंटिन्यूअस टेंस का हो ही नहीं सकता। उसको कंटिन्यूअस टेंस में करेक्ट वाक्य करने के लिए हमें पावर वर्ड वन लगाना होगा। पावर वर्ड वन अगर प्रेजेंट टेंस तो वाक्य present continuous, power word one अगर पास्ट टेंस तो वाक्य past continuous, power word one अगर फ्यूचर टेंस तो वाक्य फ्यूचर कंटिन्यूअस। और एक वाक्य लेते हैं, last sentence, many people coming to cities every year to meet their relatives.
इस वाक्य में आईएनजी से समाप्त होने वाला एक्शन वर्ड तो ज़रूर है, कौन सा? कमिंग। लेकिन क्या उसके पहले पावर वर्ड वन है? नहीं है, तो ये वाक्य गलत हो गया। इस वाक्य को कंटिन्यूअस टेंस का जायज़ वाक्य बनाने के लिए हमें आईएनजी वाले एक्शन वर्ड के पहले पावर वर्ड वन लगाना होगा। अगर वो प्रेजेंट टेंस का है तो वाक्य प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो गया, अगर वो पास्ट का है तो वाक्य पास्ट कंटिन्यूअस हो गया, और वो फ्यूचर का है तो वाक्य फ्यूचर कंटिन्यूअस हो गया। अरे रे, वो क्या उस वाक्य में मैंने और एक एक्शन वर्ड देखा, मीट। जी वो एक्शन वर्ड था, लेकिन उसके पहले टू आने के चलते उस वर्ड का एक्शन चला गया, तो टू मीट ये एक्शन वर्ड नहीं है। तो देखा स्टूडेंट्स, कंटिन्यूअस टेंस का करेक्ट वाक्य बनाने के लिए कॉम्बिनेशन है पावर वर्ड वन अधिक एक्शन वर्ड आईएनजी। अगर नेगेटिव में बनाना है तो पावर वर्ड वन अधिक नॉट अधिक एक्शन वर्ड आईएनजी। तो ध्यान रखिए, इसके आगे आप कभी अंग्रेजी में बोलने या लिखने का प्रयत्न करेंगे तो अगर आपकी बोली या लिखी English में केवल आईएनजी वाला एक्शन वर्ड आया और उसके पहले पावर वर्ड वन आया नहीं, तो आपको पता चलना चाहिए कि आपसे गलती हुई है।
डियर लर्नर्स, उम्मीद करता हूँ कि आज के टॉपिक्स आपको फायदेमंद लगे होंगे और आज कुछ आप नया सीख के यहाँ से वापस जा रहे हैं। तो अगले सेशन तक सभी को good bye, see you soon.